नेटवर्किंग की बात कर रहा हूं दोस्तों, RCM में सबसे महत्वपूर्ण चीज है, महत्वपूर्ण टॉपिक है नेटवर्किंग। आप नेटवर्किंग को इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि आपको यदि अच्छी इनकम चाहिए तो आपको नेटवर्किंग तो करनी ही पड़ेगी। नेटवर्किंग यानी होता क्या है, आपको लोगों का साथ चाहिए, लोगों की टीम बनानी है दोस्तों। सबसे महत्वपूर्ण विषय है नेटवर्किंग दोस्तों, इसलिए इस पर ध्यान देने की ज़्यादा ज़रूरत है। यदि आपको सफलता की सीढ़ी पर चढ़ना है तो आपको नेटवर्क बनाना पड़ेगा, यदि आपको पैसा कमाना है तो आपको नेटवर्क बनाना पड़ेगा, यदि आपको एक अच्छी इनकम प्राप्त करनी है जिससे आपको टाइम फ्रीडम भी मिले और साथ में अच्छी इनकम भी मिल जाए तो भी आपको नेटवर्किंग करनी ही पड़ेगी। दोस्तों सही नेटवर्किंग के बिना सफलता हासिल नहीं की जा सकती है, यह सार्वभौमिक सत्य है, आप इसको लिख लीजिए। लेकिन ये सही नेटवर्किंग होती क्या है? नेटवर्किंग तो आपको समझ में आ गया, लेकिन सही नेटवर्किंग क्या होती है वो समझिए। सक्रिय एसोसिएट बायर्स का नेटवर्क। एसोसिएट बायर्स यानी RCM से जो डिस्ट्रीब्यूटर होते हैं, RCM से जो एसोसिएट होते हैं उन्हें एसोसिएट बायर्स कहा जाता है। सक्रिय यानी वो एक्टिव होने चाहिए। अब इसका क्या मतलब है हम आगे जरूर जानेंगे दोस्तों। दोस्तों केवल लोगों को ज्वाइन करवाना सही नहीं है। आप सोचते हैं कि RCM में आना है और लोगों को ज्वाइन करवाते रहना है, बस लोगों से बात करनी है, उनकी ज्वाइनिंग लगानी है और काम खत्म, तो ये बिल्कुल आप गलत सोच रहे हैं। क्यों, आगे जरूर जानेंगे। नेटवर्किंग के लिए दो बातें आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी दोस्तों। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं मैं कि एक सही नेटवर्किंग आपको करनी है, एक सही नेटवर्क बनाना है, सही टीम बनानी है, एक सही बंदे को जोड़ना है अपने नीचे, सच में एक ज्वाइनिंग करनी है, तो उसके लिए आपको दो बातें ध्यान में रखनी ही रखनी है। पहला, लोगों को प्रोडक्ट के बारे में अवगत करवाना और प्रोडक्ट में रुचि रखने वाले कुछ चुनिंदा लोगों को ही ज्वाइन करवाना। दोस्तों आपका पहला काम होता है प्रोडक्ट्स का यूज करना, उसके बाद में काम क्या होता है आपका, प्रोडक्ट को शेयर करना, प्रमोट करना। दोस्तों लोगों को आप प्रमोट करोगे अपने प्रोडक्ट्स, RCM के प्रोडक्ट्स आप बताते रहोगे। कई लोग ऐसे होंगे जो प्रोडक्ट को यूज करेंगे, लेकिन दोस्तों उन सबकी ज्वाइनिंग आपको नहीं लगानी है। कई लोग प्रोडक्ट को यूज करेंगे तो आपको सेल्स करनी है, आपको अपनी आईडी पर में सामान देना है लोगों को। उनमें से जो कई सारे लोग कस्टमर बनेंगे उन उनमें से आपको कुछ ऐसे लोग चुनने हैं जो सच में प्रोडक्ट के प्रति गंभीर है, प्रोडक्ट के प्रति रुचि दिखा रहे हैं और आपके साथ बिजनेस करने को तैयार हैं। उनको प्रोडक्ट इतना अच्छा लगा है कि वो आपके साथ में ज्वाइन करने के लिए तैयार हैं, तो दोस्तों आपको उनकी आईडी लगानी है। लेकिन जो लोग केवल प्रोडक्ट खरीद रहे हैं, जिनको कोई रुचि नहीं है दूसरी चीज़ों में, केवल प्रोडक्ट परचेस करने में रुचि है, तो दोस्तों उनकी आप आईडी मत लगाइए। इसके आगे बात करता हूं मैं दोस्त, दूसरी बात जो आपको ध्यान में रखनी है नेटवर्किंग के लिए, ज्वाइन करवाने के बाद सही समय पर उनके साथ मिलकर कुछ आवश्यक गतिविधियां करनी है, जैसे अपनी दुकान हो, मीटिंग, सेमिनार, प्रोडक्ट नॉलेज, छह बेसिक्स। दोस्तों ज्वाइन करवा दिया आपने लोगों को, ठीक है, लेकिन काम वहां पर खत्म नहीं होता है, काम तो वहां से शुरू होता है। आपको सही समय पर उनके साथ मिलकर कुछ गतिविधियां करनी है। गतिविधियां यानी कुछ एक्शंस करने हैं। यदि आपने कुछ एक्शंस नहीं किए तो समझ लो वो ज्वाइनिंग बहुत ही बेकार जाएगी। दोस्तों जैसे आपको अपनी दुकान खुलवानी है, जो मैं आगे आपको बताऊंगा, उसके साथ में होम मीटिंग्स करनी है, उसके साथ में प्लान्स करना है, उसको सेमिनार अटेंड करवाना है, उसको प्रोडक्ट से अवगत करवाना है, प्रोडक्ट नॉलेज देनी है, साथ में उसको सिक्स बेसिक्स सिखाना है और उसको अप्लाई करवाना भी सिखाना पड़ेगा। यानी दोस्तों आपको क्या करना है, ये जो गतिविधियां हैं उसको सही समय पर आपको एग्जीक्यूट करना पड़ेगा अपनी टीम के साथ में। जिस लोगों को आप ज्वाइन करवा रहे हो उन लोगों के साथ में इन सब चीज़ों को एग्जीक्यूट करना पड़ेगा।
इसके बाद दोस्तों आप देखिए, कुछ एसोसिएट बायर्स क्या होते हैं जो ज्वाइनिंग को सब कुछ मान लेते हैं दोस्तों। कई एसोसिएट बायर्स होते हैं जो कहते हैं कि ज्वाइनिंग हो गई, चलो काम खत्म, लेकिन ऐसा नहीं होता है। ज्वाइनिंग करना ही सब कुछ नहीं होता है। ज्वाइनिंग करना तो पहला पड़ाव होता है दोस्तों। मैंने आपको क्या बताया, ज्वाइनिंग कराने पर सभी काम खत्म नहीं हो जाते हैं, ज्वाइनिंग कराने पर तो काम स्टार्ट होते हैं। दोस्तों कई एसोसिएट बायर्स होते हैं जो प्रोडक्ट की जानकारियां उन्हें यूज करवाए बगैर ज्वाइन करवा देते हैं। कई लोग होते हैं ऐसे, जैसे किसी कस्टमर को सामान दे दिया, सिर्फ दे दिया, उसको ना उसने यूज़ किया है ना अगले व्यक्ति ने को, कोई जानकारी दी है, बस उसको एक प्रोडक्ट चिपका दिया है। मान लो मेरी भाषा में कहूँ तो उसको एक प्रोडक्ट चिपका दिया है और उसको वो बंदा ज्वाइन करवा देता है, तो ये बहुत ही गलत है। ऐसी ज्वाइनिंग का कोई मतलब नहीं है, ये कोई नेटवर्किंग नहीं हुई दोस्तों। हम दूसरी कंपनी की तरह नहीं कर सकते हैं कि लोगों को बस हमारा प्रोडक्ट चिपकाते रहें और लोगों से ज्वाइनिंग्स लेते रहें, क्योंकि हमारा मेन मकसद ज्वाइनिंग नहीं है। हमारा मेन मकसद है ज्वाइनिंग के साथ में प्रोडक्ट का टर्नओवर हो। दोस्तों यदि प्रोडक्ट का टर्नओवर होगा तो ही तो हमको पैसा आएगा ना। ज्वाइनिंग करवाने के बाद भी उन्हें किसी प्रकार की जानकारी नहीं देते और ना ही कोई गतिविधि करवाते। जैसा कि मैंने आपको बताया, कई एसोसिएट बायर्स होते हैं जो क्या करते हैं, ज्वाइनिंग करवाते नहीं है, एक तो करवाते भी हैं तो उसके बाद में उसको कोई जानकारी नहीं देते हैं, ट्रेनिंग नहीं देते हैं, जो RCM वर्ल्ड है उसके बारे में बताते नहीं है, प्रोडक्ट के बारे में नहीं बताते हैं, ना ही उसके से उसके साथ में कोई एक्शन करवाते हैं, ना उसकी होम मीटिंग करवा रहे हैं, ना उसको कोई सेमिनार अटेंड करवा रहे हैं, ना ही उसके घर में अपनी दुकान खुलवा रहे हैं, ना ही कोई गेट टुगेदर करवा रहे हैं। यानी कोई तरह की एक्शन जो होता है, कोई तरह के क्रियाकलाप होते हैं, वह नहीं कर रहा है, तो उस व्यक्ति का कोई मतलब नहीं है RCM में आने से। क्योंकि यदि वह व्यक्ति कुछ गतिविधियां नहीं कर रहा है तो वो ज्वाइनिंग कोई काम की नहीं है। इसलिए ध्यान क्या देना है आपको, प्रोडक्ट से अवगत करवाना है, जो प्रोडक्ट यूज कर रहा है उसकी ज्वाइनिंग करवानी है। दूसरी बात, उसके साथ में मिलकर आवश्यक गतिविधियां सही समय पर करनी है। दोस्तों RCM में खाली ज्वाइनिंग का कोई लाभ नहीं होता है। आप सोचते हैं हम ज्वाइनिंग के नाम के ज्वाइनिंग के नाम से एक पेड़ बना दे, हमारी टीम बना दे, तो उससे एक रुपया भी नहीं आएगा। क्योंकि RCM का प्लान आप समझ चुके हो। RCM के प्लान में क्या है कि आप जब ज्वाइनिंग करवाते हो तब वो व्यक्ति टर्नओवर करता है, जब वो टर्नओवर करता है तो आपके टर्नओवर में उसका कुछ हिस्सा आता है, जब वो टर्नओवर दोनों मिल जाते हैं तब आपका कमीशन बनता है। ऐसे ही आपकी जितनी टीम है, जितना टर्नओवर करेगी उस हिसाब से आपके स्लैब्स बनते हैं, आपका कमीशन बनता है। लेकिन यदि मान लो नीचे से कोई किसी ने टर्नओवर किया ही नहीं, लेकिन आपने हज़ार ज्वाइनिंग लगवा दी, तो क्या आपको एक रुपया भी मिलेगा? जी बिल्कुल नहीं मिलेगा, क्योंकि आपने ज्वाइनिंग इतनी करवा दी है लेकिन उसको कोई टर्नओवर नहीं आया है। इसलिए लगातार टर्नओवर आना चाहिए, लगातार परचेज दी परचेज आनी चाहिए, तब जाकर के आपका कमीशन बनता है। ध्यान रखिए RCM में खाली ज्वाइनिंग का कोई लाभ नहीं होता है। मनी सर्कुलेशन कंपनियां होती है, वो क्या करती है, ज्वाइनिंग के नाम पर पैसा लेती है। इसलिए जब वो ज्वाइनिंग करवाते रहते हैं तब उनको पैसा मिलता रहता है और आगे वो पैसा रोटेट होता रहता है, जो मनी सर्कुलेशन स्कीम्स होती है। हालांकि वो लंबे समय तक टिकती नहीं है, लेकिन उसमें ऐसा होता है कि ज्वाइनिंग के नाम पर पैसा आता है, लेकिन RCM ऐसा नहीं है। ज्वाइनिंग के बाद का पहला महीना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है दोस्तों। RCM के थर्टी डेज, मैंने एक ट्रेनिंग के सेशन पहले भी आपको दिया था, जो rcm बंदा ज्वाइन कर रहा है उसके बाद का जो थर्टी डेज होते हैं वो बहुत ही सेंसिटिव होते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं दोस्तों। उसको यदि आपने गंभीरता से नहीं लिया तो मान लीजिए rcm business आपके हाथ से गया, वो जो व्यक्ति की जिसको आपने ज्वाइन करवाया वो rcm business से निकल गया। भले वो तीन पाँच साल दे भी देगा तो भी शायद सक्सेस इतनी जल्दी नहीं आएगी, क्योंकि आपने वो जो पहला महत्वपूर्ण महीना है उस पर ध्यान नहीं दिया है। आपने यदि उस महीने पर ध्यान दे दिया तो मान लो आपके काम जो है बहुत ही ईजी हो जाएंगे, क्योंकि वो महीना बहुत ही एक्साइटिंग भरा होता है उसके लिए भी आपके लिए भी। वो महीना, क्योंकि एक बिजनेस की जब शुरुआत होती है तब जो भी व्यक्ति बिजनेस खोलता है उसको बहुत ही एक्साइटमेंट होता है शुरुआत में। यदि उसने आवश्यक गतिविधियां कर ली तो वह सक्सेस हो जाता है, यदि उसमें उसके अंदर नेगेटिविटी बढ़ गई तो वह बिजनेस को बंद कर देता है। इसी प्रकार से rcm में भी है, यदि एक महीने के अंदर उसको नेगेटिविटी आ गई, कोई पैसा नहीं आया, कोई रिजल्ट उसको आपने नहीं दिखाए, तो वह बहुत ही जल्दी नाराज हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, आपके rcm में टिकेगा ही नहीं। इसलिए याद रखिए पहला महीना बहुत ही महत्वपूर्ण है जिसमें आपको कुछ स्टेप्स लेने पड़ेंगे, एक भी स्टेप में आपकी गलती नहीं होनी चाहिए दोस्तों। तो अब सही शुरुआत कैसे करानी है इसके बारे में मैं आगे चर्चा करने वाला हूँ। rcm में बंदा जब ज्वाइन कर रहा है तो उसकी सही शुरुआत कैसे करें। पहला, सबसे पहला स्टेप यही है, घर पर जाकर स्वागत करना पड़ेगा दोस्तों आपको। आप कपल के साथ में जाइए, अपनी अपलाइन को भी लेकर के जाइए और नए व्यक्ति के घर में जाइए, उसका स्वागत कीजिए कि भाई साहब आपने नया बिजनेस स्टार्ट किया है तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। साथ में क्या क्या करना है, आपको प्रोडक्ट की विशेषताओं की जानकारी उसको देनी है, उसकी फैमिली को देनी है, अपनी दुकान खोलकर अच्छी ओपनिंग करवानी है दोस्तों। अब दोस्तों सीधी सीधी बात है, अपनी दुकान के बारे में मैं थोड़ा आपको बताऊंगा। आपको अपनी दुकान खुलवानी है, साथ में आपको कपल के साथ जाना है और वहाँ पर जो व्यक्ति जिसको आपने ज्वाइन करवाया है वो भी अपने घर के आसपास वाले लोगों को बुलाएगा, फैमिली सहित बुलाएगा। फिर आपको अपने अपलाइन के साथ में प्रोडक्ट की विशेषताएं बतानी है, कुछ प्रोडक्ट को टेस्ट करवाना है और rcm के बेनिफिट्स बताने हैं। साथ में वहाँ से होता क्या है कि रिटेलिंग स्टार्ट हो जाती है। आप जब प्रोडक्ट के बारे में बताते हो तो लोग वहाँ पर प्रोडक्ट खरीदने लग जाते हैं, जिससे क्या है कि जो डायमंड क्लब वगैरह है वो आसानी से हो जाता है। स्टार्टिंग में कुछ इनकम होती हुई दिख जाती है, कुछ बढ़िया सी एक्टिव इनकम भी हो जाती है। तो उस व्यक्ति को जिसको आपने ज्वाइन करवाया है उसको बहुत ही अच्छा लगता है दोस्तों। आपको कपल के साथ क्यों जाना है? क्योंकि ये फैमिली बिजनेस, आपको फैमिली की तरह जाना है और फैमिली को समझाना है, ये हमेशा ध्यान रखें आप। दोस्तों हमेशा ध्यान रखिए, आपकी गंभीरता ही नए व्यक्ति को गंभीरता प्रदान करती है। आप यदि rcm के प्रति गंभीर हैं, आप यदि गंभीरता दिखा रहे हैं तो ही नया जो व्यक्ति होगा वो भी गंभीर होगा। यदि आप ही गंभीरता नहीं दिखा रहे हैं तो अगला व्यक्ति जो ज्वाइन हुआ है वो भी इसको मजाक में ले लेगा। तो इस बात का आपको बहुत ही ध्यान रखना पड़ेगा। दोस्तों पहले महीने में आपको ज्वाइनिंग के बाद एक सेमिनार जरूर अटेंड करवाना है, क्योंकि हो सकता है आपने ज्वाइनिंग से पहले भी अटेंड करवाया हो, लेकिन उसके बाद में यदि आप उसको सेमिनार अटेंड करवाएंगे तो उसको rcm का माहौल पता लगेगा, क्योंकि उसने अभी rcm को थोड़ा थोड़ा समझना स्टार्ट किया है। जैसे ही वो rcm के बारे में अधिक जानना चाहेगा और आप उसको सेमिनार अटेंड करवा देते हो तो ये मान लो सोने पे सुहागा हो जाता है। उसको जब rcm का माहौल दिखेगा, उसको जब rcm के इतने सारे लीडर्स देखेंगे, उसको जब rcm के लोग दिखेंगे तो वो बहुत ही एक्साइटेड होगा और इस बिजनेस को बहुत ही अच्छे से समझ पाएगा। साथ ही उसको rcm के विजन मिलेंगे।
दोस्तों, यदि उसको विजन नहीं मिलेगा rcm business का, यदि उसको खुद का अपना बिजनेस विजन नहीं मिलेगा तो मान लो ये बिजनेस वो कर ही नहीं पाएगा। इसलिए rcm का एम और rcm का विजन उसको देना बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, कुछ उपयोगी टूल्स आपको उसको दिलवाने हैं और क्वालिटी टीम बुक दिलवानी है। उपयोगी टूल्स में उसको प्लान बुक, nutricharge की बुक, गामा ओरिजिनल की बुक, हेल्थ गार्ड राइस ब्रान ऑयल की बुक, ये सब जो बुक्स होती हैं, कुछ टूल्स होते हैं, ये सब आप उसको उसको दिलवाने हैं जो उपयोगी जानकारी के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। जब वो किसी को बतावे तो उसके बाद में कुछ उपयोगी टूल्स होने चाहिए और वो खुद भी उसको इस्तेमाल कर सके। क्वालिटी टीम बुक एक होती है rcm की, वो जरूर उसे भरवाएं, उसके बारे में समझाएं और उसके बेनिफिट्स उसको जरूर बताएं। दोस्तों, हमेशा याद रखिए, सक्रिय करने के लिए आपको दो चीजें कभी नहीं करनी है। एक तो गलत सूचना नहीं देनी है और लालच नहीं देना है। दोस्तों, होता क्या है, लोग दूसरे व्यक्ति को एक्टिव करने के लिए, एक्टिव नेटवर्क बनाने के लिए गलत गलत सूचनाएं देते हैं कि rcm में ऐसा हो गया है, ऐसा हो गया है। ये चीज गलत है। या फिर लोग क्या करते हैं, प्रलोभन देते हैं, लालच देते हैं, गलत प्रलोभन देते हैं कि भाई साहब आपकी मैं लेख चलाऊंगा, आपको मैं इतना वॉल्यूम दूंगा वगैरह वगैरह वगैरह। ऐसा करके आप सक्रिय नेटवर्क नहीं बना सकते हो। वो भी नेटवर्क जो बनेगा वो टेम्परेरी नेटवर्क बनेगा, लेकिन आगे जाकर वो टूट जाएगा। हमको काम ऐसा करना है जो लंबे समय तक चले, क्योंकि दोस्तों rcm एक दूरदृष्टि का बिजनेस है। इसलिए हमेशा विजन क्लियर करें और सही शुरुआत करें। साथ ही एसोसिएट बायर की गतिविधियों पर फोकस करें, आपका नेटवर्क बढ़ता चला जाएगा। ये दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। rcm क्या एक विजनरी बिजनेस है दोस्तों, एक दूरदृष्टि का बिजनेस है। ये आजकल परसों के लिए नहीं बना है, ये लंबे समय तक चलने वाला बिजनेस है, ये अनादिकाल तक चलने वाला बिजनेस है। ये बिजनेस एक दूरदृष्टि का बिजनेस है, इसलिए हमेशा आप किसी भी व्यक्ति को ज्वाइन करवा रहे हैं तो उसका भी आपको विजन क्लियर करना पड़ेगा, फिर ही आपको सही शुरुआत करनी है। दोस्तों हमेशा याद रखें, जो मैंने आपको स्टेप्स बताए उसी के द्वारा ही आप सही शुरुआत करवाएं और एसोसिएट बायर की सारी गतिविधियों पर आपको फोकस करना है। उसकी होम मीटिंग से लेकर के अपनी दुकान तक, प्रोडक्ट से लेकर के नेटवर्क तक, आपको हर चीज पर फोकस करना है और उसके साथ में मिलकर काम करना है, तो आपका नेटवर्क ऑटोमेटिक बढ़ता चला जाएगा। क्योंकि उसका जब नेटवर्क बनेगा तो वो ऑटोमेटिकली आपका नेटवर्क बढ़ रहा है और आपको अपने खुद के नेटवर्क पर भी ध्यान देते रहना है। यानी आपको हर चीज मैनेज करते हुए चलनी है और अपना नेटवर्क बढ़ाना है। दोस्तों फिर से बता देता हूं, एक अच्छा नेटवर्क वही होता है जो एक्टिव हो और जो सही शुरुआत करके बनाया गया हो। दोस्तों दोस्तों हमारा उद्देश्य है, हम आपको कोई मोटिवेशन नहीं देते हैं, हम आपको हमेशा प्रैक्टिकल ट्रेनिंग देते हैं। इसलिए तो हमारे हमने जो पिछले महीने से स्टार्ट किया है, हर रोज हम छः से सात बजे एक आवश्यक ट्रेनिंग सेशन आपके लिए लेकर के आते हैं, जो डिजिटल ट्रेनिंग सेशन रहता है। आप हमसे यूट्यूब पर कांटेक्ट कर सकते हैं, यूट्यूब पर कनेक्ट हो सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इन सब ट्रेनिंग्स को आप ऑटोमेटिक देख सकते हैं। दोस्तों आपको rcm के प्रोडक्ट कैसे सेल करना है, ऑनलाइन सेलिंग कैसे करनी है, गामा ओरिजिनल की संपूर्ण ट्रेनिंग, या फिर rcm से पैसा कैसे कमाया जाता है, rcm को प्रोडक्ट को सेल करने की नई नई टेक्निक्स क्या है, इन सब के ऊपर हम ट्रेनिंग देते रहते हैं। तो आप इन ट्रेनिंग को बिना रुकावट के जरूर देखते रहिए। दोस्तों हमारा जो चैनल है नॉलेज हब बन चुका है rcm का। हमारे Rcm Shining Stars के चैनल पर कई सारे वीडियोस ऐसे हैं जो आपके लिए बहुत ही लाभदायक है। प्रोडक्ट की जानकारी से लेकर के हर तरीके की ट्रेनिंग तक सब कुछ आपको RCM का इस चैनल पर मिलेगा, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखिए। दोस्तों, मैं विशाल खटवानी आपका धन्यवाद करता हूं जो आपने इस ट्रेनिंग सेशन को सुना। आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, लिंक्डइन पर भी फॉलो कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हम, हमें व्हाट्सएप से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आपको हर तरीके के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। मिलते रहेंगे अगले ट्रेनिंग सेशन में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद।